नमस्कार दोस्तों, welcome to BYJU'S government exam prep channel. दोस्तों आज हम लोग डिस्कस करेंगे daily current affairs में 7 मई 2021 के न्यूज़पेपर से, जो कि आपके आगामी परीक्षा CHSL, combined graduate level, NTPC, intelligence bureau, CPOSI, Delhi police and other state services exam like UPPCS, Bihar, MP, Rajasthan, Chhattisgarh and other state के साथ साथ बैंकिंग सर्विसेज के लिए भी यह लाभदायक होगा। तो आइए एक एक करके चर्चा करते हैं आज के नेशनल अफेयर्स में। नेशनल अफेयर में पहली खबर है दोस्तों, जैसा कि आप लोग देख रहे हैं कि कोरोना नामक इस महामारी ने पूरे भारत को हिला कर रख दिया है। आज देख रहे हैं कि 4 लाख से अधिक केसेस रोज आ रहे हैं। तो उसी के बीच एक और अच्छी खबर नहीं आ रही है, यह है बीमारी ब्लैक फंगस म्यूकोरमाइकोसिस। यह black fungus infection risk in India among corona. दोस्तों भारत में तेजी से बढ़ रहे कोरोना संक्रमण के बीच एक नई और दुर्लभ बीमारी ने दस्तक दे दी है। इसका नाम क्या है? ब्लैक फंगस, या इसको हम बोल सकते हैं म्यूकोरमाइकोसिस। ध्यान रखेंगे, a new and rare disease also known as black fungus और म्यूकोरमाइकोसिस इसको कहते हैं। तो according to report its cases are increasing rapidly among corona patient admitted to hospital in Delhi. तो दोस्तों यह जो फैल रहा है, जितने भी कोरोना पेशेंट आ रहे हैं उनका जो उनके साथ डॉक्टर्स उनके साथ जो दवाओं को प्रिस्क्रिप्शन लिख रहे हैं, तो last year too there are many cases of black fungus infection and many people lost their life due to this. दोस्तों यह भी खतरनाक बीमारी है। दिल्ली के अस्पतालों में भर्ती कोरोना मरीजों में इसके मामले तेजी से बढ़ रहे हैं और कई लोगों की इससे जान भी जा चुकी है। तो doctor says that steroid use may be a cause of fungal infection in the patient being treated for COVID-19। यानी जो कोविड नाइन्टीन रोगियों के उपचार में स्टेरॉयड का उपयोग किया जा रहा है वह फंगल संक्रमण का एक कारण हो सकता है, ऐसा डॉक्टर्स का मानना है। तो पिछले साल भी डॉक्टर का यही कहना था कि ज़्यादा स्टेरॉयड लेने वाले मरीजों में यह बीमारी नजर आने लगी है। तो दोस्तों black fungus infection that is mucormycosis disease is a serious disease, but it is not a new disease. Due to this disease, apart from the nose, ears and throat, other parts of the body also suffer damage. This disease is caused by a weak immunity. यानी यह बीमारी इम्यूनिटी या रोग प्रतिरोधक क्षमता कमजोर होने की वजह से होती है। और दोस्तों black fungus lives in the air, यह हवा में रहता है। यह आपकी नाक से होते हुए बलगम में मिलकर नाक की चमड़ी में घुस जाता है इसके बाद म्यूकोरमाइकोसिस बीमारी बहुत तेजी से फैलती है और यह ब्रेन में पहुंच जाती है, मस्तिष्क तक चली जाती है और इसकी जो डेथ रेट है वो 50% है। दोस्तों, ब्लैक फंगस के जो लक्षण हैं, सिम्टम्स, वो इसमें जैसे कि dryness on the inner wall of the nose, black and brown crust inside the nose, nasal congestion, upper lips and cheeks begin to numb, swollen eyes, आंखों का लाल होना, ये सारे लक्षण हैं। दोस्तों, what is the treatment of black fungus infection? यानी एक्सपर्ट का यही कहना है कि सबसे पहले तो यह सुनिश्चित करना होता है कि मरीज को ब्लैक फंगस संक्रमण ही है। उसके बाद उन्हें बहुत ही स्ट्रांग एंटी फंगस दवाएं दी जाती हैं। लेकिन यह जरूरी नहीं कि दवाई से संक्रमण ठीक ही हो जाए। अगर दवाई से ठीक नहीं होता तो शरीर के उस हिस्से को काट कर हटाना पड़ता है जिसे फंगस संक्रमण के कारण नुकसान हुआ होता है। तो सबसे जरूरी बात है कि इसके इलाज के लिए मरीजों को कई दिनों तक अस्पताल में ही रहना पड़ता है और इसका इलाज काफ़ी कॉस्टली पड़ता है, एक्सपेंसिव होता है। तो इस तरह से इससे बचने के उपाय क्या हैं? तो anti fungal therapy should be started as soon as possible on the advice of a doctor if symptom of black fungus infection appear. यानी अगर आपको इसके जो है सिम्टम्स दिखाई दे रहे हैं, इसके लक्षण दिखने लगे, तो डॉक्टर की सलाह पर एंटी फंगल थेरेपी की शुरुआत जितनी जल्दी हो सके करनी चाहिए। और लोगों को बहुत अधिक धूल के सीधे संपर्क से बचना चाहिए। जहां पर मिट्टी या काई है, आप वहां काम कर रहे हैं तो जूते, लंबी पैंट, दस्ताने पहने। इसके अलावा त्वचा की चोटों को साबुन और पानी से अच्छी तरह से साफ करना चाहिए। तो यह रही बीमारी ब्लैक फंगस। अब बात करते हैं दोस्तों उड़ीसा सीएम नवीन पटनायक, यानी उड़ीसा के मुख्यमंत्री कौन है? Naveen Patnaik declares journalist as front line Covid warrior. दोस्तों, मुख्यमंत्री नवीन पटनायक ने नेतृत्व में उड़ीसा की राज्य सरकार ने राज्य के कामकाजी पत्रकारों को फ्रंट लाइन कोविड योद्धा घोषित किया है। और राज्य ने 2018 में राज्य के कार्यरत पत्रकारों के लिए गोपबंधु संबंधिका स्वास्थ्य बीमा योजना की शुरुआत भी की थी। ये पॉइंट ध्यान रखिएगा। और दोस्तों, इसमें जो है इस योजना के तहत काम करने वाले जो पत्रकार हैं, जिन्हें जर्नलिस्ट कहा जाता है, उन्हें दो दो लाख रुपए का स्वास्थ्य बीमा कवर किया है। किसने? इस योजना ने। अब उड़ीसा ने भी अपनी ड्यूटी निभाते हुए कोविड नाइन्टीन से मरने वाले पत्रकारों के परिजनों के लिए 15 लाख रुपए की अनुग्रह राशि देने की घोषणा की है। तो ये कहां से आ रही है खबर? उड़ीसा राज्य से। अब बात करते हैं दोस्तों इंटरनेशनल अफेयर में world's longest pedestrian suspension bridge Arauca 516 unveiled in Portugal. दोस्तों, पुर्तगाल यूरोपियन कंट्री है जिसकी राजधानी लिस्बन है।
और यह जो है एक तरह से देखा जाए तटीय देश है, भूमध्य सागर को स्पर्श, भूमध्य सागर को स्पर्श करता है। तो अरुका ब्रिज 519 दुनिया का सबसे लंबा पैदल यात्री निलंबन पुल है। इसका आधिकारिक उद्घाटन 2 मई 2021 को उत्तरी यानी नॉर्थ पुर्तगाल में किया गया था। तो the steel and concrete suspension bridge is a 1693 feet long and 175 metre above the Paiva river. यह ध्यान रखेंगे दोस्तों, किस पर बना है? पाइवा नदी के ऊपर। और यह एक हैंगिंग मेटल वॉकवे ब्रिज है जो दो वी आकार के कंक्रीट टावरों पर द्वारा यह जुड़ा हुआ है, केबलों से निलंबित है। यहाँ पर आप एक चित्र में देख सकते हैं। तो इस तरह से यह फैक्ट बेस्ड है कि दुनिया का सबसे लंबा पैदल यात्री निलंबन पुल कहाँ बना है, दे देगा पुर्तगाल, बेल्जियम, नीदरलैंड, ऐसे प्रश्न आ जाएंगे। अब बढ़ते हैं दूसरी खबर की ओर। India France Australia holds first ever trilateral foreign ministerial dialogue in London. दोस्तों, इंडिया, फ्रांस और ऑस्ट्रेलिया त्रिपक्षीय विदेश मंत्री स्तरीय वार्ता 4 मई 2021 को लंदन यूके यानी यूके की राजधानी में जी सेवन विदेश मंत्रियों की बैठक के अवसर पर आयोजित की गई थी। The meeting was attended by external affair minister doctor S Jaishankar from India, France minister of Europe and foreign affairs mister Jean Yves Le Drian and Australia's minister for foreign affairs senator Marise Payne. इन लोगों ने जो है भाग लिया, तीनों लोगों ने। तो दोस्तों, फ्रांस, भारत, ऑस्ट्रेलिया त्रिपक्षीय बैठक सितंबर 2020 में विदेश सचिवों के स्तर पर भी की गई थी, लेकिन इसकी स्थापना के एक वर्ष के भीतर मंत्री स्तर तक इसे बढ़ा दिया गया। इसकी तीन संयुक्त प्राथमिकताएं हैं। सबसे पहले क्या है? समुद्री सुरक्षा, मैरीटाइम सिक्योरिटी, यानी हिंद महासागर, हिंद प्रशांत क्षेत्र की सुरक्षा से संबंधित, इन्वायरमेंट से संबंधित, बहुपक्षवाद से संबंधित यह जो है प्रमुख प्राथमिकताएं होंगी। दोस्तों, जी सेवन विदेश मंत्रियों की बैठक महामारी की विदेश मंत्री की पहली बैठक है जो 2019 में होने वाली आखिरी बैठक है, यानी कह सकते हैं 2019 के बाद यह कैंसिल कर दी गई थी। यह पहली बैठक है और यह इसके साथ साथ इसमें जो जी सेवन है 1975 में फ्रांस में इसकी स्थापना की गई थी। जी सेवन के सदस्य Canada, France, Germany, Italy, Japan, United Kingdom, संयुक्त राज्य अमेरिका। दोस्तों, पहले रूस भी था, लेकिन 2014 में यूक्रेन क्रीमिया विवाद के बाद रूस को जी सेवन कंट्री से निकाल दिया गया था। तो मेजबान राष्ट्र यूके ने भारत, ऑस्ट्रेलिया, दक्षिण कोरिया, दक्षिण अफ्रीका, दक्षिण पूर्व एशिया देशों के संगठन के महासचिव को इस बैठक का हिस्सा बनने के लिए आमंत्रित किया। और दोस्तों अभी भी भारत ऑब्जर्वर कंट्री है, पर्यवेक्षक के रूप में यह भाग लेता है जी सेवन। हालांकि ब्रिटेन ने इसमें मांग की है कि भारत को इसमें स्थायी सदस्यता दी जाए। इसके साथ साथ ब्रिटेन जो है संयुक्त राष्ट्र महासभा के पांच स्थायी सदस्यों में पहला ऐसा देश है जिसने ये भी कहा है कि संयुक्त राष्ट्र में भी स्थायी सदस्यता के लिए भारत की पैरोकारी की है। तो ये ध्यान रखेंगे दोस्तों। अब बढ़ते हैं various national international personality news में। R M Sundaram becomes director of Indian Rice Research Institute, यानी रमन मीनाक्षी सुंदरम को भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद की एक शाखा है इंडियन, यह देख रहे हैं आप, भारतीय चावल अनुसंधान संस्थान यानी इंडियन राइस रिसर्च इंस्टीट्यूट के डायरेक्टर के रूप में नियुक्त किया गया है। इससे पहले सुंदरम संस्थान के फसल सुधार अनुभाग में प्रधान वैज्ञानिक के रूप में काम कर रहे थे। और दोस्तों यह जो है उड़ीसा के कटक में स्थित है। राष्ट्रीय यानी नेशनल राइस रिसर्च इंस्टीट्यूट कहाँ अवस्थित है? ये कई बार परीक्षा में आया हुआ, कटक। और कटक किस नदी के किनारे बसा है? महानदी के किनारे बसा है। यानी Cuttack is situated on the bank of Mahanadi river. Mahanadi river Chhattisgarh के सिहावा की पहाड़ी से निकलती है। और दोस्तों इंटरनेशनल राइस रिसर्च इंस्टीट्यूट कहाँ है? तो फिलीपींस के मनीला के पास स्थित लॉस बानोस में स्थित है। दोस्तों राइस कहाँ? Philippines, International Rice Research Institute. अब बढ़ते हैं दोस्तों Indian origin immunologist Shankar Ghosh elected to National Academy of Science. दोस्तों प्रख्यात और कई सम्मानों से सम्मानित भारतीय मूल के प्रतिरक्षण विशेषज्ञ शंकर घोष को अमेरिका के प्रतिष्ठित नेशनल एकेडमी ऑफ साइंस के लिए इलेक्ट किया गया है। उन्हें यह सम्मान मौलिक अनुसंधान में उल्लेखनीय कार्य जारी रखने के लिए दिया गया है। Shankar Ghosh is a professor of microbiology in the Silverstein and Hutt family and a professor in the Department of Microbiology and Immunology at the Vagelos College of Physicians and Surgeons affiliated with Columbia University. तो वहां पर यह प्रोफेसर हैं, ध्यान रखेंगे। अब बढ़ते हैं बुक्स एंड अवार्ड्स में गीता मित्तल। दोस्तों जम्मू कश्मीर की पहली न्यायाधीश कह सकते हैं, जम्मू कश्मीर हाई कोर्ट की पूर्व मुख्य न्यायाधीश और जम्मू कश्मीर की पहली महिला मुख्य न्यायाधीश यह रही हैं Geeta Mittal. Honoured with the Arlene Patch Global Vision Award. तो जम्मू कश्मीर हाई कोर्ट की पूर्व मुख्य न्यायाधीश न्यायमूर्ति गीता मित्तल को एक भारतीय न्यायविद के रूप में अंतर्राष्ट्रीय महिला न्यायाधीशों द्वारा 2021 के लिए प्रतिष्ठित अरलाइन पैच ग्लोबल विजन पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। यह पुरस्कार उद्घाटन समारोह के दौरान यानी आज किया जाएगा कि द्विवार्षिक सम्मेलन में प्रस्तुत किया जाएगा और वह मैक्सिको से कहा, यह जो है मैक्सिको से मार्गरीटा लूना रामोस के साथ सम्मान साझा करेंगी। और दोस्तों इंटरनेशनल एसोसिएशन ऑफ वुमेन जज की अध्यक्ष हैं वेनेसा रुइज। यह भी नाम ध्यान रखेंगे। न्यायमूर्ति गीता मित्तल जम्मू कश्मीर हाई कोर्ट की मुख्य न्यायाधीश के रूप में सेवा करने वाली पहली महिला हैं। वर्तमान में justice Mittal Indian broadcasting foundation द्वारा स्थापित सामान्य मनोरंजन चैनलों के लिए एक स्वतंत्र स्वनियामक संस्था ब्रॉडकास्टिंग कंटेंट कंप्लेंट्स काउंसिल यानी बी ट्रिपल सी की अध्यक्ष हैं। यह पद संभालने वाली वह पहली महिला हैं। Justice Mittal became a member of the International Association of Women जजेस इन 2005। और दोस्तों Arlene Patch global vision award 2016 में गठित किया गया था। यह जो है आई ए डब्ल्यू जे के लक्ष्यों में उनके दीर्घकालिक योगदान की मान्यता के लिए सेवानिवृत्त महिला जज को प्रदान किया जाता है। और दोस्तों 1991 में स्थापित आई ए डब्ल्यू जेड 100 से अधिक देशों के 6000 से अधिक वैश्विक महिला न्यायाधीशों का एक यह पारिस्थितिकी तंत्र है और इसका हेडक्वार्टर वाशिंगटन डीसी में है, जो कि पोटोमैक नदी के किनारे बसा है। तो आई ए डब्ल्यू जे प्रतिवर्ष अपने अरलाइन पैच ग्लोबल विजन पुरस्कार और मानवाधिकार पुरस्कार के माध्यम से प्रतिष्ठित विश्व नेताओं को सम्मानित करता है। अब बढ़ते हैं दोस्तों banking and finance related news में। RBI announces term liquidity facility of rupees 50,000 crore for health care. दोस्तों यह पिक्चर देख सकते हैं, आरबीआई की गवर्नर शक्तिकांत दास जी हैं, ने कोरोना से जुड़े हेल्थ केयर इंफ्रास्ट्रक्चर को बढ़ाने के लिए 50,000 करोड़ रुपए की ऑन टैप विंडो शुरू करने की घोषणा की है। इसके तहत 50,000 करोड़ रुपए 3 साल तक की अवधि के लिए रेपो रेट पर उपलब्ध होंगे और यह स्कीम 31 मार्च 2022 तक चलेगी। दोस्तों सिस्टम में नकदी दुरुस्त करने के लिए रिजर्व बैंक अगले 15 दिन में 35,000 करोड़ की सरकारी प्रतिभूति की खरीद करेगी और बैंकों को इस बात के लिए प्रोत्साहित किया जाएगा कि वे कमजोर क्षेत्रों को कर्ज दें। इसके साथ ही बैंक अपने बही खाते में एक कोविड लोन बुक भी बनाएं। Rules for different categories have also been announced regarding video KYC, in which RBI has opened a second window of loan restructuring for individual small borrowers. Under this, those who had not availed this facility earlier and their loan is up to 25 crore can avail loan restructuring facility this time. यानी उनका लोन 25 करोड़ रुपए तक का है, वह इस बार लोन रिस्ट्रक्चरिंग की सुविधा ले सकते हैं। दोस्तों रिजर्व बैंक ने राज्य सरकारों को ओवरड्राफ्ट सुविधा के लिए ओवरड्राफ्ट फैसिलिटी को भी 30 सितंबर तक के लिए बढ़ाने का कार्य किया है। और रिजर्व बैंक ने यह निर्णय लिया है कि 20 मई को 35,000 करोड़ रुपए की दूसरी गवर्नमेंट सिक्योरिटीज की खरीदारी गवर्नमेंट सिक्योरिटीज एक्विजिशन प्रोग्राम के तहत इसे 1.0 के तहत करेगा। और दोस्तों आरबीआई प्राथमिकता वाले सेक्टरों के लिए जल्द ही लोन और इंसेंटिव का भी प्रावधान करने की सोच रहा है। स्मॉल फाइनेंस बैंक को एक विशेष छूट दी गई है।
शक्तिकांत दास जी ने यह भी कहा है कि स्मॉल फाइनेंस बैंक के लिए 10,000 करोड़ रुपए का targeted loan term repo operation जिसे टी एल टी आर ओ लाया जाएगा, इनके लिए 10 लाख प्रति बारोवर की सीमा होगी। तो ये पॉइंट्स हैं, इन्हें ध्यान रखेंगे दोस्तों। अब बढ़ते हैं स्पोर्ट न्यूज में। AICF launches checkmate Covid initiative. दोस्तों ऑल इंडिया चेस फेडरेशन ने महामारी से प्रभावित चेस समुदाय की मदद के लिए चेकमेट कोविड पहल शुरू की है। यहाँ पर आप देख सकते हैं इसमें जो लोग हैं यानी फिडे यानी वर्ल्ड चेस फेडरेशन के अध्यक्ष हैं अर्कडी डर्वोकोविच। यहाँ पर आप देख सकते हैं प्रेसिडेंट ऑफ फिडे अर्कडी डवोरकोविच हैं। 5 बार के विश्व चैंपियन विश्वनाथन आनंद, विश्व rapid chess champion Koneru Humpy और एआईसीएफ के अध्यक्ष संजय कपूर, यह और सचिव भरत सिंह चौहान की उपस्थिति में किया गया है। तो दोस्तों ये ध्यान रखेंगे, इस विचार से न केवल वित्तीय सहायता के माध्यम से कोविड से प्रभावित चेस समुदाय को हेल्प मिलेगी, बल्कि डॉक्टरों की एक टीम भी होगी जो सही सहायता प्रदान करने के लिए 24 घंटे वर्क करेगी। और इसके अध्यक्ष कौन है ऑल इंडिया चेस फेडरेशन के? संजय कपूर हैं। ऑल इंडिया चेस फेडरेशन का हेडक्वार्टर चेन्नई में है। इसकी स्थापना 1951 में हुई थी। अब बढ़ते हैं दोस्तों, Ashleigh Barty entered in the final of Madrid Open. Madrid कहाँ है? स्पेन की कैपिटल है। तो दुनिया की नंबर 1 खिलाड़ी एशले बार्टी ने पहली बार मैड्रिड ओपन टेनिस टूर्नामेंट के फाइनल में प्रवेश कर लिया है। ऑस्ट्रेलियाई खिलाड़ी बार्टी ने सेमीफाइनल में स्पेन की ही पाउला बडोसा को डिफीट किया है। यह बार्टी की क्ले कोर्ट पर 16वीं और इस सत्र की 28 मैचों में 25वीं जीत है। फाइनल में बार्टी का सामना अरियाना सबालेंका या अनास्तासिजा से होगा। दोस्तों पुरुष वर्ग में ऑस्ट्रेलिया के डोमिनिक थीम एंड चिली के क्रिस्टियन गारिन क्वार्टर फाइनल में पहुंच गए हैं। अब बात करते हैं दोस्तों इस इंपॉर्टेंट डेज में वर्ल्ड एथलेटिक्स डे है आज। तो world athletics day is celebrated on 7 May every year, यानी आज के दिन वर्ल्ड एथलेटिक्स डे 7 मई को हर साल मनाया जाता है। और यह इंट्रोड्यूस कब हुआ था? 1996 the international amateur athletic federation के द्वारा लॉन्च किया गया था। तो यह जो है athletics for a better world के रूप में लॉन्च किया। फिटनेस और स्वास्थ्य के महत्व के बारे में बच्चों और युवाओं को जागरूकता फैलाने के लिए हर साल विश्व स्तर पर यह दिवस मनाया जाता है। दोस्तों आई ए ए एफ स्कूलों और कॉलेजों में विभिन्न कार्यक्रमों, प्रतियोगिताओं और का आयोजन करता है। The world athletics federation and an international governing body for the field of athletics I A A F organize and sponsor this day every year since then with a focus on fitness and health. यानी मेन क्या है फिटनेस और यानी मेन क्या है फिटनेस और स्वास्थ्य पर यह सेंट्रलाइज होता है। अब बात करते हैं दोस्तों, let us talk about some important fact में हम चर्चा करेंगे। आज मेजर Wild life conservation project of India यानी वन्य जीव संरक्षण परियोजनाओं की चर्चा करेंगे। जैसे पहला है कस्तूरी मृग परियोजना। दोस्तों मस्क डियर प्रोजेक्ट है, यह बहुत ही चर्चित प्रोजेक्ट 1970 में स्टार्ट किया गया था, कस्तूरी मृग परियोजना। तो इसके तहत जो है याद रखना, भारत सरकार ने 1970 में International Union for Conservation of Nature के सहयोग से उत्तराखंड के केदारनाथ अभ्यारण्य में कस्तूरी मृग परियोजना की शुरुआत की थी। दूसरा है प्रोजेक्ट हंगुल। दोस्तों प्रोजेक्ट हंगुल भी 1970 में शुरू किया गया था यह परियोजना। इस परियोजना का आरंभ जम्मू कश्मीर द्वारा आईयूसीएन और डब्ल्यूडब्ल्यूएफ के साथ मिलकर किया गया था और इसका उद्देश्य यह है कि हंगुल को संरक्षण प्रदान कर उनकी संख्या में वृद्धि करना है। और दोस्तों हंगुल यूरोपियन रेंडियर प्रजाति का लाल हिरण का एक नस्ल है। भारत में इसका निवास स्थान कश्मीर घाटी, हिमाचल प्रदेश का चंबा जिला है, तो ये ध्यान रखेंगे। तो red data book of International Union for Conservation of Nature and Natural Resources ने वर्ष 1947 के बाद से ही इस हिरण को लुप्त प्राय घोषित किया था। तो यह जो यूरोपियन रेंडियर प्रजाति का हिरण है, इसे कश्मीरी स्टैग भी कहा जाता है। यह जम्मू कश्मीर का राजकीय पशु है। अब यह दाचीगाम नेशनल पार्क में ही पाया जाता है, याद रखेंगे दोस्तों। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट जो है परियोजना, गिर सिंह प्रोजेक्ट है, 1972 में स्टार्ट किया गया था। तो गिर नेशनल पार्क कहाँ है? गुजरात में है। दक्षिण अफ्रीका के बाद विश्व का एकमात्र ऐसा स्थान है जहां शेरों को अपने प्राकृतिक आवास में रहते हुए देखा जा सकता है। तो इनके संरक्षण के लिए 1972 में यह परियोजना चलाई गई थी। टाइगर प्रोजेक्ट, बाघ परियोजना 1973 में स्टार्ट की गई थी। याद रखना कब की गई थी? 1973 में बाघ परियोजना शुरू की गई और इसका उद्देश्य है कि इस प्रजाति का संरक्षण और इसे विलुप्त होने से बचाना है। यानी वर्तमान में अगर बात की जाए तो 50 बाघों बाघ अभ्यारण्य हैं, यानी 18 राज्यों में फैले हुए हैं। इनके आंकड़े एक आंकड़े के अनुसार 2.21% भूभाग पर भाग बाघ अभ्यारण्य अवस्थित है। और 2018 यानी 29 जुलाई 2020 को केंद्रीय पर्यावरण वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्री द्वारा अंतर्राष्ट्रीय बाघ दिवस के अवसर पर बाघ संगणना 2018 रिपोर्ट पेश की गई। तो इस तरह से 2018 को दुनिया के सबसे बड़े camera trap survey of wild life के रूप में गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड का रूप में दर्ज किया गया था। तो दोस्तों 2018 में भारत में बाघों की संख्या में प्रतिवर्ष यानी 2006 से लेकर के अगर हम बात करें तो 2018 के बीच में प्रतिवर्ष 6% बाघों की संख्या बढ़ी है। तो यह ध्यान रखेंगे दोस्तों। और 2014 की तुलना में अगर बात की जाए तो 2018 में 33% वृद्धि दर्ज की गई है। और बाघों की सर्वाधिक संख्या मध्य प्रदेश में है 526, कर्नाटक में 524, उत्तराखंड में 442 है। यह ध्यान रखेंगे दोस्तों। अब बढ़ते हैं अगली परियोजना है टर्टल कंजर्वेशन प्रोजेक्ट, कछुआ संरक्षण परियोजना। यह दोस्तों 1975 में स्टार्ट की गई थी। कछुआ परियोजना कब की गई थी? 1975 में उड़ीसा के कटक जिले में भीतरकनिका अभ्यारण्य में इनके संरक्षण के लिए योजना आरंभ की गई थी। तो अंतर्राष्ट्रीय प्रकृति संरक्षण संघ ने इस प्रजाति को वर्तमान में लुप्त प्राय प्रजातियों की सूची में शामिल किया है। ऑलिव रिडले नामक कछुए उड़ीसा के समुद्री तटीय क्षेत्र में पाए जाते हैं, जो कि दक्षिण अमेरिकी प्रजाति के हैं और भारत में ऑलिव रिडले कछुए विलुप्ति के कगार पर हैं। तो ऑलिव रिडले समुद्री कछुए की एक प्रजाति है जो दूसरी सबसे छोटी समुद्री कछुआ है। इसे प्रशांत ऑलिव रिडले समुद्री कछुआ भी कहा जाता है, यह भी ध्यान रखेंगे दोस्तों। अब बढ़ते हैं, नेक्स्ट है घड़ियाल प्रजनन परियोजना, यानी घड़ियाल ब्रीडिंग प्रोजेक्ट 1975 में ही इसको भी शुरू किया गया था, घड़ियाल प्रोजेक्ट को याद रखेंगे। और संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम की सहायता से उड़ीसा के टिकरपाड़ा स्थान से यह योजना आरंभ की गई थी। अब बढ़ते हैं दोस्तों प्रोजेक्ट राइनोसर्स गैंडा परियोजना 1987 में, यानी 1987 में एक सींग वाला, जो कि याद हो तो Kaziranga national park one horn rhinoceros के लिए जाना जाता है। यह यूपीएससी में भी प्रश्न आ चुका है, अन्य परीक्षाओं में भी प्रश्न आ चुका है कि असम तथा नेपाल के तराई वाले कुछ संरक्षित इलाकों में यह पाए जाते हैं गैंडे। वनडे एग्जाम में भी कई बार आया हुआ है कि एक सींग वाला गैंडा किस, मतलब कौन सा नेशनल पार्क जाना जाता है। तो यह जो है इनको संरक्षित करने के लिए किया गया है। तो आसाम का काजीरंगा नेशनल पार्क एक सींग वाला गैंडा के लिए जाना जाता है। एलिफेंट परियोजना उन्नीस सौ बयानवे में, इसका जो उद्देश्य है कि हाथियों और उनके आवास की रक्षा करना और मानव पशु संघर्ष की समस्याओं को हल करना तथा पालतू हाथियों का कल्याण करना। तो 1992 में इसे शुरू किया गया था। स्नो लिपर्ड यानी हिम तेंदुआ 2009 में शुरू की गई थी, ये भी ध्यान रखिएगा। हिम तेंदुआ भारत सरकार प्रोजेक्ट स्नो लेपर्ड के माध्यम से हिम तेंदुआ और उसके निवास स्थान का संरक्षण कर रही है। इवन 2013 से वैश्विक हिम तेंदुआ और पारिस्थितिकी तंत्र संरक्षण कार्यक्रम भी में भी भारत भागीदार रहा है। तो इस परियोजना के तहत पश्चिम बंगाल के दार्जिलिंग में हिम तेंदुआ संरक्षण केंद्र भी खोला गया है। दोस्तों हिम तेंदुआ रेंज के 12 देशों यानी अफगानिस्तान, भूटान, चीन, भारत, कजाकिस्तान, किर्गिज गणराज्य, मंगोलिया, नेपाल, पाकिस्तान, रूस, तजाकिस्तान और उज्बेकिस्तान द्वारा हिम तेंदुओं के संरक्षण के संबंध में बिश्केक घोषणा पर हस्ताक्षर करने के पश्चात 23 अक्टूबर 2013 को अंतर्राष्ट्रीय हिम तेंदुआ दिवस के रूप में अपनाया गया। तो यह ध्यान रखेंगे दोस्तों। अब बढ़ते हैं रेड पांडा यानी लाल पांडा परियोजना 1996 में स्टार्ट की गई। यह भी पूर्वी हिमाचल क्षेत्र में 1500 से 4000 मीटर की ऊंचाई पर पाए जाते हैं। अरुणाचल प्रदेश में कैट बियर के नाम से जाना जाता है। तो 1996 में विश्व प्रकृति विधि के सहयोग से पद्मजा नायडू हिमालयन जंतु पार्क के लाल पांडा परियोजना की शुरुआत की गई थी। गिद्ध संरक्षण केंद्र 2006 में शुरू किया गया था दोस्तों। ये भी बहुत ही महत्वपूर्ण, असम के धर्मपुर में देश का पहला गिद्ध प्रजनन केंद्र स्थापित किया गया था। तो दोस्तों गिद्ध संरक्षण कार्य योजना 2020 और 25 भी निर्धारित की गई है। तो दोस्तों गिद्धों के हेतु बचाव केंद्र स्थापित करने की बात की जा रही है। पिंजौर, भोपाल, गुवाहाटी, हैदराबाद में इसके लिए स्थापित किए जाएंगे। तो यह ध्यान रखेंगे दोस्तों। मुंबई नेचुरल सोसाइटी के बीच 2006 में समझौता हुआ था। किसके किसके बीच? हरियाणा वन विभाग और मुंबई नेचुरल हिस्ट्री सोसाइटी के बीच, जिसके अंतर्गत गिद्ध संरक्षण प्रोजेक्ट की शुरुआत की गई। और इसी परियोजना के तहत असम के धर्मपुर में देश का पहला गिद्ध प्रजनन केंद्र खोला गया है। अब बढ़ते हैं दोस्तों आप लोगों के सेक्शन में, जो कि बहुत ही सुंदर उत्तर दे रहे हैं। आज उत्तर देने वालों में हैं मनु शर्मा, अनुराग उपाध्याय, नीतू गौतम, रोली सरोज, आर्यन राज, श्रवण खालिंग, सरबर्था बनर्जी, संजय नेगी, प्रतिमा गुप्ता, अनु धामा, तेज प्रताप सिंह, विनोद जायसवाल, मंटू कुमार, अखिलेश कुमार मौर्य, निधि राठौर, आयशा रहमान, विवेक यादव, सूरज उपाध्याय, मधु आशुतोष। इतने लोगों ने कमेंट और उत्तर दोनों दिए हैं। आशा करता हूं कि आज भी ज्यादा से ज्यादा लोग उत्तर देंगे। तो आप लोगों के सामने पहला प्रश्न है, which corona related fungal infection has been detected recently spreading in India? Candidiasis, mucormycosis, Candida auris and talaromycosis. Next question है, which state has declared working journalists of the state as frontline COVID warriors? Uttar Pradesh, Bihar, Odisha, Paschim Bengal. Next question है, in which country has the world's longest pedestrian suspension bridge been officially inaugurated? Cuba, Brazil, China, Portugal. Next question है, which of the following is not a member of the G7? Canada, France, Germany, Australia. Next question है, where is the National Rice Research Institute situated? Cuttack, Bhubaneswar, Balasore, Bhadrak. Next question है, which Indian immunization specialist has been selected for the prestigious National Academy of Science of the US? America के प्रतिष्ठित राष्ट्रीय विज्ञान अकादमी के लिए किस अमेरिकी भारतीय, याद रखना इंडियन ओरिजिन, हाँ याद रखना, भारतीय मूल के इम्यूनाइजेशन विशेषज्ञ का चयन किया गया है? शंकर घोष, संजय गुप्ता, गगनदीप कंग, चंद्रकांत लाहरिया। इसमें ध्यान रखिएगा इंडियन ओरिजिन। अगला है which sport federation has launch the Checkmate Covid initiative. किस खेल संघ ने चेकमेट कोविड पहल शुरू की है? Indian twenty cricket federation, hockey India, Akhil Bharatiya शतरंज संघ, all India football federation. And next question है where are the headquarter of the all India chess federation situated. कहाँ है इसका मुख्यालय? Delhi, Chennai, Hyderabad, Bengaluru. And next question है world number one player Ashleigh Barty is related to which game? Badminton, tennis, शतरंज, क्रिकेट। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है in which year did the Lal Panda project begin. Lal Panda परियोजना की शुरुआत किस वर्ष हुई थी? उन्नीस सौ नब्बे, बयानबे, चौरानबे या नाइनटीन नाइनटी सिक्स। तो इस तरह से इन दसों प्रश्न के उत्तर दीजिएगा। आशा करता हूं कि आज का वीडियो आप लोगों को अच्छा लगेगा। दोस्तों अच्छा लगे तो प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you दोस्तों।